सबसे पहले इस टाइटिल को देखते हैं A Strategic Bulwark Strategic का मतलब होता है युद्ध नीती से संबंदित रण नीतिक A Strategic Bulwark Bulwark का मतलब होता है A Defensive Wall रक्षात्मक दीवार तो यहाँ पर इस टाइटिल के माध्यम से कहा गया है कि भारत के लिए जो मद्य एशियाई छेत्र है यहाँ एक Strategic रक्षात्मक दीवार है रण नीती से संबंदित एक महत्वपून दीवार है यह छेत्र India Must Redouble Efforts कि भारत को जरूर अपने efforts जो है ना उनको और Double कर देना चाहिए किस और? Towards Central Asia कि मद्य एशिया छेत्र में भारत को अपने जो प्रियास है उनको और ज़्यादा Double कर देना चाहिए To counter प्रतिरोध करने के लिए The Great Game Rivalries देखो Rivalry का मतलब होता है प्रतिद्वन्द्विता दो पक्षों के बीच में जो टक्कर होती ना बोलते है Rivalry तो मद्य एशिया छेत्र में जो Great Game Rivalries जो Great Game प्रतिद्वन्द्विता हमें देखने को मिल रही है देखो यहाँ पर Great Game Rivalries से मतलब है कि जो मद्य एशिया छेत्र है इस छेत्र में कई देश अपना प्रभाव बढ़ाने में लगे हुए है तो एक तकरार हमें देखने को मिलती है जैसे चाइना भी अपना प्रभाव बढ़ाने में लगा हुआ है रशिया, अमेरिका भी जो है इस छेत्र में अपनी पकड़ बनाने में लगा हुआ है तो कुल मिला के ये जो प्रतिद्वंद्विता इस छेतr में बनी हुई है इस इसका प्रतिरोध अगर भारत को करना है तो भारत को अपने प्रयासों को इस छेतr में और ज़्यादा बड़ा देना चाहिए भारत के बीच में और मद्-ेशिया के बीच में एक मीटिंग हुई, एक डायलोग आए, convened, convened का मतलब है, जैसे किसी मीटिंग को बुलाया जाता है ना, तो बुलाना, convened by External Affairs Minister S. Jaisankar on Sunday, रविवार को भारत के जो विदेश मंत्री है Mr. S. Jaisankar, इनके द्वारा एक मीटिंग बुलाई गई और ये मीटिंग भारत और मद्द एशिया के जो देश हैं, इनके बीच में हुई, तो ये मीटिंग जो है, is one, in a series of timely connections to the reason, by New Delhi this year, तो ये जो मीटिंग है, यह एक श्रंकला का हैसा है, timely connection, भारत ने बिलकुल समय रहते, जो connections, इस्थापित करने की कोशिश की है, इस मद्द एशियाई छेतर से हैं, by New Delhi this year, इस वर्ष भारत ने मद्द एशियाई छेतर से संपर्क बनाने की जो भी कोशिशे की गई हैं, उन्ही कोशिशों में से एक कोशिश यह भी है, spurred in spurred in some measure by events in Afghanistan, अब भारत ने इस छेतर में, यह जो connections बढ़ाने की कोशिश की है, इनको प्रोचसाहन मिला, spurred का मतलब है किसी चीज को प्रोचसाहित करना, in some measure, in some measure का मतलब है कुछ हद तक हम कह सकते हैं, कि यह meetings भारत ने की, जो connections भारत ने बढ़ाए, इनको कुछ हद तक बढ़ावा मिला, encouragement मिला, प्रोचसाहन मिला, किन बातों के चलते, वे घटना हैं, जो अफगानिस्तान में हुई, उनके कारण, The dialogue has been held a month before leaders of all five Central Asian Republic, CAR, C-A-R-S, इसकी full form है Central Asian Republic, Republics, come to New Delhi, as chief guest for the Republic Day celebration, देखो, भारत का जो गणतंत्र दिवस है, उसका जो celebration है, उस पर ये जो कारदेश है, इनको chief guest के रूप में भारत जो है, बुलाएगा गणतंत्र दिवस होई, तो उसके एक महिने पहले ये meeting हुई है, hold held आयोजित होना, and a month after National Security Advisor अब देखो, एक महिने पहले, जो भारत के रास्टरी सुरक्षा सलाकार है, उनके दोरा एक meeting आयोजित की गई थी, तो कुल मिला के editorial कहना चाहरा है, कि Mr. Ajit दोवाल के दोरा, जो meeting आयोजित की गई थी, उसके एक महिने बाद ये meeting हुई है, अभी हाली में जो संडे को meeting हुई, और एक महिने पहले हुई है, कि इसके एक महिने पहले, कि ये जो Central Asian Republics हैं, इनको भारत जो है, Chief Guest के रूप में, गंतर द्रिवस पे बुलाएगा है, तो अभी उसमें एक महिना बाकी है, जनवरी में होगा, मिश्टर ये अजीत दोवाल जो है, इन्होंने एक महिने पहले meeting की थी, Regional Security Dialogue, कि ये जो मद्ध एशियाई छेतर है, इसकी सुरक्षा से संबंदी थी, ये meeting थी, with his car counterpart, देखो counterpart का मतलब होता है, समकक्ष, जैसे आप किसी देश की राष्टपती हो, तो जो दूसरे देश का राष्टपती, वो आपका समकक्ष हो गया, with his car counterpart to discuss, अफगानिस्तान, अफगानिस्तान के संबंद में, बात करने के लिए, मिश्टर अजीत लोवाल ने, अपने जो समकक्ष हैं, उनसे बातें की थी, एक महीने पहले एक मीटिंग हुई थी, और अभी एक और ये मीटिंग हुई है, अभी हाली में, जो कि विदेश मंत्री के द्वार आयुजित की गई है, Among the issues discussed on Sunday, तो रविवार को ये जो मीटिंग हुई, इस मीटिंग में कई मुद्दे जो है, उनको discuss किया गया, उनके बारे में बातचीत की गई, उनमें कुछ मुद्दे थे, उनमें क्या-क्या बात ने थी, एक्स्टेंडिंग इमिडियेट हुमनिटारियन एड टू अफगानिस्तान, एक्स्टेंड का मतब है विस्तार करना, और ज़्यादा बढ़ाना, कि ततकाल मानवी एड का मतब है support, सहायता, कि अफगानिस्तान को ततकाल मानवी सहायता उपलब्द कराना, एक तो यह point था इस meeting का, increasing trade, वियापार को बढ़ाना है ना, कि वियापार को बढ़ावा दिया जाए, इसके अलावा, and improving connectivity, और जो connectivity है विभिने देशों के बीच में, उसको और ज़्यादा बढ़ाया जाए, it is significant, यह बात भी काफी महतपून है, यह महतपून है, that the car foreign ministers chose, कि car यह जो देश है, इनके जो विदेश मंत्री है, इन्होंने इस बात को चुना, to come to New Delhi, की meeting के लिए, इन देशोंने नई दिल्ली आना चुना, an indicator, यह इस बात का सूचक है, that India's outreach to Central Asia, की भारत की जो पहुँच है, मद्ध एशिया छेतर में, अब देखो मद्ध एशिया छेतर के लिए बताया जा रहा है, a reason, यह जो Central Asia है, एक ऐसा छेतर है, neglected by South Block, यानि कि जिसकी उपेक्षा की गई, काफी लंबे समय से जो है, उपेक्षा की गई, by South Block, देखो South Block, दिल्ली में वो छेतर है, जहाँ पर Prime Minister, इसके अलावा हमारे रक्षा मंत्री हैं, विदेश मंत्री हैं, इनके offices यहाँ पर situated है, for several decades, several का मतलब है कई, decade का मतलब होता है, 10 वर्षों का समय, कई दशकों से, South Block के द्वारा, मद्ध एशिया छेतर की जो है, उपेक्षा की गई, लेकिन अब क्या हो रहा है, कि यह जो कार के, जो Foreign Minister से, इन्होंने नई दिल्ली आना चुना, तो इस बात से पता चलता है, यह इस बात का सूचक है, कि भारत की जो पहुँच है Central Asia में, इज, being reciprocated, उस पहुँच का, प्रतीफल हमें मिल रहा है, देखो, reciprocate का मतलब होता है, आपने मेरे लिए कुछ किया, तो मैं आपके लिए कुछ करूँ, तो इसको reciprocate करना कहते हैं, आदान, परदान, विनिमय, इसको हम बोलते हैं, reciprocate करना है, यानि कि भारत जो पहल, मद्य एशिया के संबन्द में कर रहा है, उन पहल का जवाब भारत को मिल रहा है, वे पहल जो है, उनको reciprocate किया जा रहा है, आगे देखते हैं, कि the joint statement, एक सहियुक्त बयान जो है, जारी किया गया, एक सहियुक्त statement जारी किया गया, that they share a broad regional consensus on Afghanistan, देखो consensus का मतलब होता है, सहमती, agreement, तो ये जो meeting हुई, इस meeting में आप कहा सकते हो, एक सहियुत statement जारी किया गया, उसमें कहा गया, कि अफगानिस्तान को लेकर, ये एक, आप कहा सकते हो, अफगानिस्तान को लेकर, एक व्यापक छेत्रिय सहमती देखी गई, तो ये जो joint statement है, is apt, ये बिल्कुल suitable है, ये बिल्कुल appropriate है, ये बिल्कुल उप्युक्त है, given that, इस बात को ध्यान में रखते हुए, इस बात को देखते हुए, like India, भारत की तरह, all the Central Asian neighbors of Afghanistan, कि, all the Central Asian neighbors of Afghanistan, कि भारत की तरह, अन्य, जो एशियाई मुल्क है, जो की अफगानिस्तान के पडोसी है, worry about, वे इस बात के बारे में चिंतित है, the threat of terrorism, भारत देखो, एक तरीके से अफगानिस्तान का खत्रा, threat का मतब हो गया, खत्रा, the threat of terrorism, आतंकवाद का खत्रा, radicalization, कटर्ता, narcotics, narcotics में आती है, नशीली दवाएं, नशीले पदार्थ, and drugs, यह सब narcotics में आता है, and refugees, शर्णार्थी, तो यह कुछ खत्रे खड़े हुए है, मदेश यह चेत में, भारत भी उनके लिए चिंतित है, और अफगानिस्तान के अन्य जो पड़ोसी देश है, वे भी आतंकवाद, radicalization, narcotics, और शर्णार्थियों को लेकर चिंतित है, however, हलंकी, unlike India, unlike India, यानि कि भारत की तरह नहीं, most of the cars maintain bilateral talks with the Taliban regime, regime का मतलब होता है, शाशन, व्यवस्था, यानि की भारत तो ऐसा नहीं करता, लेकिन अन्य जो car के जो देश है, उन्होंने बनाया हुआ है, क्या दूइ पखशी बाचीत, इन्होंने तालिबान जो व्यवस्था है, तालिबान से, दूइ पखशी संबन्द, कार देशोंने बनाय हुए, हालांकि भारत ने ऐसा नहीं किया है उजबेकिस्तान and तुर्कमेनिस्तान have reopened missions there कि उजबेकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान जो है इन्होंने अपने जो भी प्रोजेक्ट्स हैं इनके जो भी प्लान है उनको अफगानिस्तान में पुनहे खोल दिया है ट्रेड बिट्वीन इंडिया एंड सेंटरल एशिया एज लॉंग लैंगविश देको लैंगविश का मतलब होता है बेकार हालत में होना है बहुती खराब इस्तिती में होना बिलोव 2 बिलियन डॉलर की भारत और मद्द एशिया के बीच में जो व्यापार है उसकी इस्तिती बहुत खराब है वह 2 बिलियन डॉलर से कम है और एक लंबे समय से with all sides keen to grow this हलंकि जो सारे की सारे पक्ष है यानि की भारत और मद्द एशिया के जो देश है सभी पक्ष जो है उत्सुक है कि इस व्यापार को और बढ़ाया जाए इन एडिशन और अत्रिक्त रूप से अगर हम बात करें इंडियास $1 billion line of credit for projects in Central Asia की भारत में मद्द एशियाई जो छेतर है उस छेतर में कई projects के लिए $1 billion जो है निर्धारित किये है and connectivity initiatives भारत क्या करना चाहता है कि कई काम मद्द एशियाई छेतर में करना चाहता है कई जो है पहल, initiative का मतलब है पहल such as चाबहार port की भारत ने चाबहार port जो निर्मित किया है इसको भारत और ज़्यादा विक्सित करना चाहता है इसके अलावा the international north-south transport corridor भारत चाहता है कि एक अंतराष्ट्री नौर्थ-south transport है न एक नौर्थ-south transport गलियारा बने and the तुर्कमेनिस्तान, अफगेनिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया, गैस pipeline इस वर आल पार्ट अप दर डायलोग है न कि ये जो पूरी की पूरी meeting होई इस meeting में ये सारी की सारे मुद्धे जो है discuss किये गए कि भारत ने कहा कि ये जो चाहता हर पोर्ट है इसको और बढ़ाया जाए नौर्थ-south जो गलियारा है इस पर काम किया जाए इसके लावा गैस pipeline निर्वित करने की बात भारत ने कही कि इसको जो है बनाया जाए ताकि तुर्क्मेनिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया को गैस pipeline के माध्यम से जो है जो है जोड़ा जा सके connectivity को और ज़्यादा बढ़ाया जा सके while जबकि the strengthening of India Central Asia ties मजबूती देना किस चीज को भारत और मध्य एशिया के जो संबंध है उनको मजबूती देना and a revival of their traditional इसके अलावा भारत के मध्य एशिया एशियों के साथ में अन्य जो संबंध है उनको पुनर जीवित करना revival का मतलब है पुनर जीवित करना कि भारत के मध्य एशिया एशियों के साथ में जो पारमपरिक संबंध है एतिहासिक संबंध है सांस्कृतिक संबंध है इनको पुनर जीवित करने की बहुत ज़्यादा जरूत है are much needed का मतलब है इसकी बहुत ज़्यादा जरूत है it is also important यह बात भी काफी महतपूर्ण है to recognize कि इस बात को पहचाना जाए the geopolitical cross currents geopolitical का मतलब होता है भू राजनेतिक और cross current का मतलब होता है एक ऐसी situation जहां पर कई पक्षों के बीच में हमें conflict देखने को मिलता है तकरार देखने को मिलती है तो geopolitical cross currents that complicate complicate का मतलब होता है किसी चीज को और ज़्यादा जटिल बना देना complicate such efforts तो भारत तो प्रियास कर रहा है कि भारत चाहता है कि मद्देशयाई छेतर में भारत के संबन अच्छे हो लेकिन कई तरह की ऐसी भू राजनेतिक बाते हैं जो कि भारत की इस पहल को और ज़्यादा जटिल बना देती है जैसे कि वाइल रशिया continues to wield influence wield influence का मतलब होता है प्रभाव डालना प्रभाव लेके आना in the car governments कि भई ये जो विभिन car governments है विभिन ने जो car देश है इन पर भारत अपना प्रभाव और ज़्यादा बढ़ाने में लगा हुआ है इसके अलावा इन पर रशिया बई रशिया क्या कर रहा है इस छेत्र में ये जो car सरकारे है इन सरकारों के उपर रशिया अपना प्रभाव बढ़ाने में लगा हुआ है यहाँ पर एडिटोरिल बताना चाहता है कि भारत के लिए समश्या है क्या क्या है China's Belt and Road Initiative चाइना ने क्या किया है एक आप कहा सकते हो कि एक रोड एक बहुती बड़ी रोड निर्मित करने का फैसला किया है व्यापार को बड़ावा देने के लिए एंड हंड्रेड बिलियन डॉलर ट्रेड बाइस सम एस्टिमेट एस्टिमेट का मतलब है आंकलन हैव मेड एट अ सेंट्रल फिगर इन दरीजन तो देखो चाइना ने Belt and Road Initiative अपनाई है मद्देशय चेतर में इसके अलावा जो चाइना का व्यापार है लगबग 100 बिलियन डॉलर का तो इसके चलते चाइना जो है इस मद्देशय चेतर में एक प्रमुख फिगर बनके उभरा है The US has also been seeking a foot hold foot hold का मतलब होता है पकड़ अपना पैर जमाना तो अमेरिका जो है सीक का मतलब होता है चाहना तो अमेरिका भी इस बात को चाह रहा है किस बात को चाह रहा है अमेरिका अमेरिका भी इस चेतर में अपने पैर जमाने की कोशिश कर रहा है especially after खास करके after अफगानिस्तान कि भाई ये जो अफगानिस्तान, अमेरिका ने अफगानिस्तान से अपनी सेनाओं को हटा लिया इसके बाद से अमेरिका भी इस मद्देशियाई चेतर में अपनी पकड़ जमाने की कोशिश कर रहा है Meanwhile, इसी बीच हम क्या देखते हैं कि India's land connectivity to Central Asia is hampered ये को hamper का मतलब होता है, रुकावट डालना, बाधा पहुचाना by Pakistan कि भारत की जो land connectivity है Central Asia से, कि मद्देशियाई चेतर से भारत रोड के माध्यम से जुड सके उसमें रुकावट डाली जा रही है पाकिस्तान के दोरा अब देखो, पाकिस्तान के लिए कहा गया है कि क्या, कि पाकिस्तान which is building, जो की निर्मित कर रहा है क्या, strong link, पाकिस्तान भी अपने संबंदों को मजबूत करने की कोशिश कर रहा है मद्देश यह देशों के साथ में, and transit trade agreement transit का मतलब होता है, आपके जो भी सामान है, उनको transport करना trade agreements with each of the car, कि प्रतेक कार देश के साथ, पाकिस्तान भी अपने व्यापरिक संबंदों को मजबूत करने में लगा हुआ है और पाकिस्तान ने एक तरीके से रुकावट डाली है, भारत की land connectivity, जो Central Asia के साथ है, उसमें the alternative route, तो भारत पाकिस्तान होकर तो जा नहीं सकता, Central Asia के देशों से connect, अगर उसे होना है तो फिर अन्य जो विकल्पिक मार्ग भारत के पास है, वो क्या है, वाया, इस माध्यम से, वाया, इरान्स चाबाहार कि भाई ये जो इरान का चाबाहार port है, इसके माध्यम से भारत अपनी connectivity स्थापित करता है, Central Asia के साथ has received a setback, लेकिन ये जो चाबाहार port है, यहां भी भारत को जो जटका लगा है after, setback का मतलब है एक तरीके का जटका लगना, after the Taliban takeover of Kabul कि Taliban के काबुल को takeover कर लेने के बाद में, takeover करने का मतलब होता है किसी चीज को अपने control में ले लेना, Taliban के काबुल को control में कर लेने के बाद ये जो चाबाहार port पे भारत की पकड़ है, उसको भी एक जटका लगा है and the development of the Indian managed शाहिद बहस्ती टर्मिनल देर और ये जो काबुल छेत्र है, यहां पर and the development of Indian managed शाहिद बहस्ती टर्मिनल कि भारत के द्वारा प्रबंधित किया जाने वाला एक टर्मिनल है, जिसका नाम है शाहिद बहस्ती टर्मिनल है there continues to suffer, इसको भी भुगतना पड़ रहा है due to the threat of American sanctions कि अमेरिका के प्रतिबंदों का खत्रा due to the threat, due to का मतब हो गया के कारण कि अमेरिकी प्रतिबंद के खत्रों के कारण भारत शाहिद बहस्ती टर्मिनल है इसको भी इंप्रूब नहीं कर पा रहा while, जबकि हम क्या देखते है India has strengthened ties with other parts of India other parts of Asia कि जबकि हम यह देखते हैं कि भारत जो है इसने मजबूत किये हैं अपने संबंद with other parts of Asia कि Asia के अन्य जो छेत्र हैं उन छेत्रों के साथ भारत ने अपने संबंदों को मजबूत किया है लेकिन इट यह आया है, इट भारत के लिए इट मस्ट नाव रीडपल लेकिन अब भारत को जरूर और डबल कर देने चाहिए अपने प्रियास किस और टुवार्ड्स Central Asia Central Asia की और इट इस टू, देखो हम इस टू आर टू और एम टू का प्रियोग करते हैं किसी प्लान को दिखाने के लिए कि अगर आपको ऐसा करना है Counter का मतलब में प्रतिरोध करना The Great Game Rivalries Playing Out in the Reason है न कि भई इस छेतर में Play Out का मतलब में खेलना कि भई इस छेतर में जो Great Game प्रतिद्वन्दिता देखने को मिल रही है उसका प्रतिरोध अगर भारत को करना है तो भारत को इस मद्द एशियाई छेतर में Share District का मतलब है जो इतिहास साजा इतिहास With countries that are an important market कि भई ये जो मद्द एशियाई छेतर है इन मद्द एशियाई छेतरों के साथ भारत का इतिहास बहुती प्राचीन रहा है तो इस इतिहास का भारत को पुने दावा करना चाहिए ये जो पुरा की पुरा चेतर है एक बहुती महत्पूर मारकेट है भारत के लिए A source for energy यह एक energy का स्रोथ है ये पुरा की पुरा चेतर And also a bulwark Bulwark का मतलब होता है Defensive wall, रक्षात्मक दीवार Against the threat of extremism का मतलब होता है जब आप बहुती ज़्यादा अतिवादी रवईया अपनाना है बहुती extreme behavior होता है उसको बोलते है Extremism, radicalization, कटरता ये radicalization और extremism एक तरीके से आप इनको synonym बोल सकते हो ये radicalization, कटरता तो ये जो कटरता Extremism से जुले हुए जो खत्रे है इनके खिलाफ आप कह सकते हो एक रक्षात्मक दिवार है भारत का मद्य एशियाई चेत्रों के साथ में संबंद